क्या है आध्यात्म दर्शन, चिंतन धारा, विद्या या संस्कृती की परंप्रागत विरासत आध्यात्म दर्शन यानी जीवन का शाश्वत सत्य मानव जीवन से जुड़े शाश्वत सत्यों को जानिये और समझे उपासक डॉक्टर सोहन राज तातेड से हमारे खास कारिक्रम आत्म विज्ञान में आत्म विज्ञान यानी सही द्रश्टी, सही सोच में आपको आफका आध्यिक स्वागत है उसको मिटा करके उसकी जिर्म ज्यान देते हम correction देते हैं, हमारा आतम विग्यान कारी करम, correction का विग्यान है और correction देना बहुत बड़ी बात है, हम correction दे करके गलत को săईगे बनाते हैं, जैसे कि teacher बच्चे का लिखे हुए को, को अशुद लिखे हुए को correction करके शुद करता है, तो वो ही हमारा कारी है, हमारे पास नगा को ये सारा कारिय हम अलग-अलग episodes, चिंतन, विचार, धारा के मात्यम से करते हैं तो आज हम बहुत सुन्दर episode लेकर के आपके सामने प्रस्तोत हो रहे हैं आज का हमारा episode है अभी प्राई opinion भाई और बैनों बहुत ही सुन्दर चीज है और समझने की चीज है ये लोकिक जगत और पारलोकिक जगत हमारा जो पांच इंदरियों से दिखने वाला भातिक जगत है उसमें भी कारगर है और पारलोकिक जगत जो आत्मा का जगत है प्रभू का जगत है और हम अगले जनम में जाने वाले हैं मुक्ति को जाने वाले हैं हम परमसुख को प्राप्त करने वाले उस जगत के लिए भी आवशक है तो ये जो है द्वेत है ये इसमें भी अच्छा और उसमें भी अच्छा और ये मान के चलिए कि जिस व्यक्ति का वर्तमान अच्छा है तो निश्चित रूप से उस व्यक्ति का भविश्य अच्छा रहा हुआ है जब उस वक्ति का भूत काल अच्छा है तब उसका वर्तमान अच्छा है क्योंकि जो वर्तमान है वह भूत काल की प्रतिद्वनी है द्वनी उसने की थी भूत काल के अंदर उसने अभी प्राय भूत काल में डाले थे उसने जो opinion भूत काल में डी थी और उसने जो है cause भूत काल में डाले थे उसकी प्रतिध्वनी वर्तमान काल मैं आपको उदान देना चाहता हूँ आप किसी खुले कुए के पास जाकर के जोर से बोलिए ओम तो ओम की ध्वनी बाहर आएगी आपको प्रसनचित कहेगी फिर आपको होगे तू नालायक है तो भीतर से आवाज आएगी तू नालायक है यह आपको दुखी करेगी तो यह ध्वनी और प्रतिध्वनी यह cause and effect यह action to the reaction है यह प्राकरतिक नियम से संचालित होता है तो इसलिए भूद काल अच्छा है भूद काल अच्छा है तो हमारा वर्तमान अच्छा होगा और जिसका वर्तमान अच्छा है तो निश्चित रूप से उसको मान कर चलना चाहिए कि यह भूद काल अच्छा होगा के बात करने चाहिए अगर हम खंड खंड में बात करें कि हमारा वर्तमान अच्छा हमें रहना वर्तमान में चाहिए लेकिन बात टोटिलिटी करने चाहिए टोटिलिटी में करने से हमारा जीवन बनता है चरितर बनता है और हमको सनातन सत्य मिलता है हमको कुदर्त कुदर्ति कुदरित के कानून के तैद यूनिवर्स लिटरों सार भूम सत्य मिलता है तो भाई और बेनो अब जो आज का मूल विशे है ये भूमी काती मूल विशे पराते है अभी प्राए ओपीनियन अभी प्राए का अर्थ क्या मतलब होता है कि कोई भी विटि जैसे एक जुवारी विटि जुवा खेल रहा है जुवा में हार रहा है या जुवा में जीत रहा है तो हम रियक्शन देते हैं उसको देख करके कि कैसा बढ़माश आदमी है जुवा केलता है कैसा एकदम ठड़कलास विखती है और ये जुवा क्यों खेल रहा है अरे ये तो उसका प्रारब्द है ये तो उदह है पहले जुवा के भाव डाल के आया है पिछले जनम के अंदर कोज डाल के आया है और ध्वनी करके आया है ये जुवारी की प्रती ध्वनी है तो आप उसमे अभी प्राय क्यों देते हो आप को अधिकार किस ने दिया जो मूल कुदरत है जिसने आपको जनम दिया वो आपको पैदा करने वाली है वो पालन पोशन करने वाली है और हर कारी उसके अंदर होता है और अंतिम स्टेश तक आपको जो है वो संभालती है मरने तक संभालती है तो वो ये कहती है कि विवस्ति सक कि कि रूप के अंदर करता मैं हूँ, उसको मैंने किसी भी प्राणी को कोई करता बनने की, पावर ऑफ एटरॉनी नहीं दी है, करता बनने का कोई भी मैंने आदेश नहीं दिया है, वो बनता है, तो वह उसका अग्यान है, उसका अग्यान का फल उसको मिलेगा, फल क्या जन जन्मानतर के अंदर वो चौरा सी लाग जीवाई उनी में दुख के कारणों के अंदर घूमता बढ़ेगा, अग्यान दुख को पैदा करता है, जनम लेना भाई और बैनों इतना सरल नहीं है, माह के पेट के अंदर हम नौ मैले उल्टे लटकते हैं, खटी मिटी ड़का और गर्मी और गंदगी हम प्रभू से प्रातना करते हैं, मेरो वो जल्दी से जल्दी बाहर निकाल, मैं आपको कभी नहीं बुलूँगा, आपके भजन करूँगा, तो कितना सुन्दर बात जो कबीर दाजी ने का है, कि सुख में सुमिरन सब करे, और दुख में करे न अधायका हुए, भया सुक और दुख को एक सा मानो, न तो सुक के अंदर फूलना है, न दुख में दुख ही होना है, एक सिक्के के दो पहलू मानो, तो आप इस्तित प्रग्य बनोगे, आप प्रग्या चक्सु बनेंगे, और यही जीवन है, यही संभाव है, और यही को तकलीफ होनी नहीं है, आप तो निश्काम कर्म योगी बन जाओगे, निश्काम कर्म योगी क्या कहता है कर्म योग, क्या कहता है तुम कर्म करो, करना पड़ेगा, जीवन भर एक खण भी ऐसा नहीं आएगा, कि व्यक्ति कर्म करने से रह सकता है, रात में हम सोते हैं, तब सोते समय भी हमें जो हमारा अवचेतन मन है वो बहुत सपने दिखाता है इसका मतलब वहां भी आप कर्म कर रहे हो क्योंकि आप ले के आये हो इसलिए कर्मों से हाध व्यक्ति एक सेकंड क्या सेकंड के हजार में भाग में भी वह बिना कर्म के रह नहीं सकता जब बिना कर्म के नहीं नहीं सकता तो कर्म कैसे करें यह तो समझो भगवान करशन कहते हैं निश्काम कर्म करो कर्म करते रहो यह आपका प्रारब्द उदय है आपको करना पड़ेगा लेकिन फल की इच्छा मत करो यह आपका चिंतन है तो यह आपकी सुतंतरता है आप फल का चिंतन करते हो तो दुखी हो जाओगे क्योंकि फल अच्छा भी मिल सकता है करम तो है आप प्रदंतर हो आपको करना पड़ेगा लेकिन फल आपके आतुमे नहीं है तो भाई और बैनों हम अभी प्राय देते हैं व्यक्ति के बारे में कि ये बदमाश है, ये जुवारी है, इसकी संगत अच्छी नहीं है, ये शराबी है और ये जेब कत्रा है और ये जो है, वो कहना चाहिए कि ये पशों के हिंसा करने वाला कसाई है, ये सारे जितने जितने भी अभी प्राय हम देते हैं, तो ये हमको अधिकार नहीं है, और ये जितने भी अभी प्राय है, हमारे करम बंदन के कारण है, ये अभी प्राय देना अज्ञान है, और जितना जितना अज्ञान है, वह करम बंदन का कारण है, ना तो आप करता हो, ना जिसके बारे मैं कह रहे हैं, अभी पराय दे रहे हो, वो करता है, तो इसलिए पांच आग्या में क्या कहा गया है, कि करता तो केवल विवस्ती सकती है, scientific circumstances in evidences है, यह संब्य ग्यान है, वही एक जो है, वो इस जगत का संचालन करने वाली, संजोग मित हो, तो मैं क्या कहना चाहता हूं, कि जीवन में कभी भी किसी के प्रति, कोई अभी पराय नहीं देना, क्योंकि आपकी jurisdiction के बार की चीज है, आप भी जो है, अपना जीवन दी जी रहे हो, करमों के अदिन जी रहे हो, वो भी करमों के अदिन जी रहे है, एक स्वाई तो आप उल्टा सीधा जो है, अभी पराय जो है ना, वो क्यों दोत देते हो, वो गलत है, वो दुका कारण है, वो ग्यान है, वो करम बंदना कारण है, तो आज से नियम बनाओ, कि आप किसी के प्रति अभी पराय, कोई भी गटना गटित होती है, तो अभी पराय नहीं दे चोटे तोर पर मान लीजिए तो कोई भी व्यक्ति मिनिस्टर है तो उसकी प्रति में ओपीनियन बनाते हैं कि किसी समय वह जो है उसने गुंसली होगी तो एक बार गुंसले लित हम ओपीनियन बना देते हैं कि फला व्यक्ति गुंसकोर है फला व्यक्ति व्रस्टाचारी है औ और जीवन भर उसकी opinion हम यही रखते हैं, कोई change नहीं करते हैं, उसने तो particular समय के अंदर लेकर के और बाद के अंदर अपना शुद्धी करण करके और जो बाद में वो इमानदार बन गया, वो व्यक्ति था, वह इमान था, लेकिन व्यक्ति तो हर वक्त बदलता रहता है, क्यो वो बैमान से इमानदार हो गया, लेकिन हम तो आस तक यह opinion देके, जीवन पर यह opinion देके रखते हैं, और हर खशन उसकी अई बात करते हैं, वो तो बैमान है, वो जो वेविचारी है, वो गुंडा है, वो जेव कत्रा है, और वो जो है, वह जूट बोलने वाला है, चाहे उस उसने एक बार जूट बोल करके, फिर कसम का ली, मैं कभी जूट नहीं बोलूँगा, लेकिन opinion यही बना रखी उसके बारे के अंदर, कि वो तो ऐसा ही है, ऐसा ही रहेगा, तो यह opinion अग्यान है, यह करम बंदन का कारण है, यह विभाव है, यह अपने स्वभाव से अटाने का है, यह हमारी power में नहीं है, यह हमारे jurisdiction में नहीं है, हम तो निमित हैं, यह अभी पराइ opinion कौन दे सकता है, जब कोई करता होता न वो यह दे सकता है, और मनुश्य तो करता है ही नहीं है, और करता भाव रखना सबसे बड़ा जो है, करम बंदन का कारण है, वो welding है, सबसे बड़ा अग्यान है अपने आपको करता मानना कैसे करता मानते हैं ये मकान मैंने बनाया ये घर मैंने बनाया बचों को जनम मैंने दिया बचों को I.S. I.P.S. मैंने बनाया इनकी शादिये मैंने की और इनके लिए इतने इतनी प्रापरिटी की वश्ता मैंने की इनको पाला प करता की बात बताना चाहता हूं उस उधारन से आपको क्षीर नीर का विवेक हो जाएगा आपको रियल टुट सनाता सत्य मिलेगा देखिए मुझे एक बड़िया मसालेदार एक कब चाए पीनी है तो मैं क्या करूंगा दूद लूँगा चाए लूँगा उसमें चीनी डालू और मसाला डालूंगा फिर उसको अगनी पे रखूंगा और फिर मेरी हाथ से जो है वह उसको भगोले को हिलाओंगा चार पांच उफान आएंगे उफान आने के बाद में सारा मिक्शिंग अच्छा हो जाएगा फिर उसकी एक बड़िया चाहे मैंने कप में डालके पिया औ अगनी नहीं होती भगोला नहीं होता तो आप अकेले हाथ इलाने से क्या चाहे बन जाती इसका अर्थ क्या हुआ कि दस लोगों ने दस निमित ने मिल करके एक कारे किया उसमें से तुम एक निमित हो तुम तो दस ही निमित बनना चाहते हो संबव नहीं है आप मकान बनाते हो तो आप तो केवल एक निमित हो मकान में कितनी चीए चीए रोडी चीए पत्तर चीए सिमेंट चीए और हमारी पटियां चीए आरसिसी चीए वुड चीए कितनी कितनी चीजों से जाकर कि मकान बनता है और आप कहते हो मकान मैंने बना है मैसन चीए और जो है वो मजदूर च तो आप अपने आपको करता मानते हैं, आप एक निमित मानो, इसलिए एक आप अपने नियम बना लो, अगर आपको अच्छा जीना है, आपको ग्यान से अटा करके ग्यान को प्राप्त करना है, आपको मुक्ती की और जाना है, तो जो पांच आगिया मुक्ती में ले जाने वा cross लगा दो no no honor and no doer नहां तो किसी चीज़ की honor बनो घर के मकाने सरीर के भी honor नहीं मैं आप से पूछना चाहता हूं किया ये सरीर के आप मालिक हो आप मालिक हो तो इसको साथ क्यों नहीं ले जाते हो यहीं छोड़के जलने के लिए क्यों जाते हो आप मालक नहीं हो, जब सरीड कहीं मालक नहीं हो तो आप आप जीवन के मालक कैसे हो सकते हो इसलिए अपने आपको कभी करता मत मानो तो ये करता भाव से ये Opinion और ये Abipra version बनते हैं तो Opinion और Abipra भुआ बहुत गातक है इसलिए आप जीवन के अंदर अपना एक अच्छा नियम बना लो अगर मुक्ती को जाना है तो मैं किसी के परती अभी प्राई ओपीनियन नहीं दूँगा किसी के परती ओपीनियन में बना के नहीं रखूंगा ठीक है वो वक्ती जैसा है आप एक बार अपने देख लिया और न्यूटल हो गए क्योंकि ग्याता दृष्टा तो होई आप तो ग्याता दृष्टा में जानना और देखना यहां तक तो ठीक है लेकिन जो ही उसके साथ किदर आपने राग दूश को जोड़ा जो हमारा अज्ञान क्या है यह अज्ञान एक ही चीज अज्ञान है वो राग और दृष्ट राग दृष्ट से मुक्ती सची मुक्ती है राग दृष्ट जीरो करने से बाद में ही आप शिद्ध बुद्ध मित बन सकते हो और राग दृष्ट को कब जीता जाता है संभाव से संभाव क्या है कि राग और द्वेश को पनपने नहीं देना सबको एक मानना देखिए हमारी दो आँख है एक राग की आँख एक द्वेश की आँख ये कहती ही अच्छा है दूसरा कहती ही ये बुरा है ये कहती ही कि मीठा है ये कहती ही खारा है ये कहती ही किसको खालो ये जीवायनी में रुलाने वाली यही बुद्धी है तो इन दो आखों के से अगर आपको ग्यान लेना है ग्यानी पुरुष बनना है क्योंकि आपका लक्ष मुक्ती यह है मैं जो बात कर रहा हूं लक्षे के साथ बात कर रहा हूं मैं आपको करोड़ पती अरब पती और बड़ क्यों कर रहा हूँ, यह मैंने आत्म विज्ञान कारिकरम क्यों लिया कि ये बात मनुष्य ही कर सकता है कोई भी प्राणी ऐसा नहीं है मनुष्य के अलावा जो कि सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र और सम्यक तप यानि पांच आग्या का फालन मनुष्य ही कर सकता है, पशू नहीं कर सकता पशू है, छोट छोटे त्याग कर सकते हैं, शावग बन सकते हैं मान लिया है, क्योंकि उनका limited, उनके पास में developed बुद्धी developed मन और developed चित्व और developed एंकार नहीं है, और एंकार भी दो तरह का होता है एक positive एंकार होना चाहिए positive एंकार आपको आगे बढ़ाता है, आपको अपनी मरियादा में रह करके आपका development विकास करता लेकिन negative एंकार जो रावण का एंकार था कि वो सब को निम्न समझता था, तीन लोकवा का नात अपने आपको मानता था और किसी कुछ नहीं समझता था वो negative एंकार होनने वाला डुबाने वाला है, तभी रावण की जो है इतना बड़ा ज्यानी वेद मर्मग्ये और शिव का भक्त और इतने बड़े वर्दानों को प्रकाप्राप्त करने वाला भी वह जो है राम के हातों मारा गया, क्योंकि वो अधर्म पर था, वो अज्यान पर था, इसलिए अज्यान है रागद्विश, इस रागद्विश को पाटिए, रागद्विश को जीतिए, और रागद्विश को जीतेंदर बनने पर ही आप जो है केवल ज्यानी बनते हो 360 डिग्री तक पहुंचते हो और 360 डिग्री पर पहुंचने के बाद निस्थी त्रॉप से शिद्ध बुद्ध और मुक्ट जो चोद्मा पुनिस्थान पर आकर किया पहुंच सकते हो तो भाई और बैनो मैं इस पूरे विश्य को जो है आज open to the audience करता हूँ आपके suggestion और आपका चिंतन और आपका प्रश्ण आपकी जिग्याशा आपका सुजाब चाहता हूँ तो सब कुछ open करने के बाद मैं निश्कष पर पहुंचता हूँ कि अगर व्यक्ति opinion और अपिप्राई ये दो बातों को छोड़ दे मैं ये नहीं कहता हूँ आप किसी से बात मत करो आप किसी भी व्यक्ति से बात हमको करनी पड़ेगी और हमारा प्रारब्द उदे है वो तो हमें जिस वक्ति के पास जाना है वो जाना ही पड़ेगा और देखिए हमारे घर में भी देखिए कि हमारे पत्नी होती है बेटे होते है बहुय होती है पोते होते है पोतिय होती है और वो जनम पर पत्नी है वो जनम पर साथ रखती है ये फाइल नमबर दो है तो ये जितने भी हमारे घर में आये हैं को सुक्ष देगा और लेने के रूप में आपको दुख देगा आपका पैसा हडप लेगा आपको यश्णी देगा आप बहुत अच्छा कर रहे हो तो भी वो गालियन देगा और लोगों के वो भ्रमित करेगा जबकि आप उसका कोई बुरा नहीं कर रहे हो लेकिन पूर जन् निर्दोष नहीं देगे यह संपूर्ण जो जगत है वह निर्दोष है यह संपूर्ण जो है वह सारा ब्रह्मांड है वह निर्दोष है और 84 लाग जीवा योनिया मेरे लिए निर्दोष है तो दोष कहा है दोष मेरे भीतर उस कोजल बोड़ी के अंदर दोष है उस जो कर प्रे किये जन्मांतर के अंदर क्वाजेश डाल करके तो कभीरदाज जी ने बहुत सुंदर का है कि बुरा जो देखन मैं चला और बुरा न मिलिया कोई जो दिल खोजा आप ना और मुझसे बुरा ना कोई कभीरदाज जी एक बार पर और पहन लेकर के निकल पड़े कि मैं लिस्ट बनाऊं कि दुनिया में कितने लोग बुरे हैं और कितने अच्छे हैं कभीरदाजी घूमते रहे घूमते रहे कई दिन घूमने के बाद उनको एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जो बुरा हो जब उन्होंने भीतर जहांकना सुरू किया उन्होंने देखा कि बुराई की जड़ तो ये रही बुराईयों का बंडार तो ये बरा पड़ा बुराईयों का ये वेराऊस है तो मुझे उसको साफ करना है जो कई जन्मों से इकटी की हुई है जो हमारा अचेतन मन है हमारी भावना है हमारा आठ करम है जो लिंग सरीर ये कौजर बोड़ी है उसकी 148 प्रकरतिया है तो उसकेज मैं डीटेल मैं नहीं जाना चाहता हूँ तो ये उस रूप में दोशों के रूप में एकटे हुए है तो ये किसी पर दोश देखने हो तो अपने देशों देखो गुण लेने हो तो दूसरे से देखो देखिए मैं ये अंगूली एक आपकी तरफ करता हूँ तो ये अंगूठा और तीन अंगूलिया मेरी तरफ होती है वो ये कहते है तुम किसी के दोश दे रहे हो अंगुली निर्देश करे हो, खुद के अंदर भी तो जांको, तुमारे में तो उससे चार गुना दोश है, वो देखो न, भला तुमारा उन दोशों को शुद्ध करने से होगा, अगर दूसरे के दोश देखोगे, तो तुमारे दोशों के साथ में ये जुड जाएंगे, औ तो इसको डाउन करो, भाई और बेनो, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप मारा आत्म विज्ञान कारिकरम बराबर देख रहे हो, देखते रहे हैं, देखते रहना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत सुन्द सुन्दर बात है, आपके हाई लेवल की, आपको अच्छा इ उसी लिए उमारा आत्म विज्ञान कारिकरम है, आपके परती मंगल भावना, शुप कामना, आप शताई हो करके, खुब लोगों का परोपकार करें, और शिद्ध बुद्ध मुख बने आपके परती डॉक्टर सोहन राज तातेड से, हमारे खास कारिकरम आत्म विज्ञान में, आत्म विज्ञान यानी सही दृष्टी, सही सोच